हेलो प्रेंट्स, वेलकम टू माई एटोब चैनल संग्यान पाट साला, आज इस वीडियो में जन्नल नालेज जो आपकी लूसेंट से कुछ कोस्टन लिये हैं, काफी इंपार्टेंट है एकजाम्स की दश्टी से, चलिए देखते हैं, पहला कोस्टन क्या है आपका, पहला को कावेरी, चलिए नेक्ट एकते हैं, नेक्ट कोस्टन आपका क्या है, नेक्ट कोस्टन है, आपका थर्ड नंबर, भारत में किस राजजी को इस्वर का अपना देश, गार्डन ओन कंट्री कहते हैं, तो आपका केरल, नेक्ट कोस्टन है, बिसुहीरा आपुरती में कौन सा सरवादिक युगदान देता है तो आपका रूज चलिए next टेखते हैं next question आपका क्या है next question है आपका भारत के किस सहर को कभी भी सूरज की उद्वादर केरणे नहीं मिलती तो आपका चंडीगर चलिए next टेखते हैं जिस इस्तान पर भूकम पाता है ठीक उसी स्थान को क्या कहते हैं तो आपका केंद्र भूकम केंद्र चलिए नेश्ट देखते हैं नेश्ट कोस्चन आपका क्या है भारत में कौन सा राज महत्वपूर्ण तामर उत्पादक राज है तो आपका राजस्थान चलिए नेश्ट देखते हैं बन कटाई की दर सब से यदिक होती है तो सीतोसन कटवन दे एंचल चली एक देखते हैं नेश्ट केंडया है विश्ट बनन जीब निदी का आस्रसा किस वर्स किया गया तो आपका 1961 में किखता है चली एक देखते हैं एक वर्ट क क सप्धा का होता है तो आपका भालू के होता हैंता ऑप् Denver पहवीक रूप से घटित होने बाला सबसे बहरी ततलो कौन सा है도 आपका इरोनियम, नेस्ट है आपका, बिच्छेधक नदी के गुमाँ से बनी जील को क्या खेते हैं, तो आक्स बो जील, चलिए नेश्ट लेंगे देखते हैं, नेस्ट कोष्चन आपका क्या है?. नेश्ट कोश्चन है आपका पोत बंजा कुद्धोग में भारत का कौन सा राज अग्रणी है तो आपका गुजराद चलिए नहीं देखते हैं बलुई पत्थर किस में रूपांतरित हो जाता है तो आपका क्वार्ड्स में नेश्ट है आपका भारत के किस राज में छेत्पल एवम जन्तंक्या की दस्टी से समान रेंकी गिस्तिती है तो आपकी मेंगाले में नेश्ट है जो बन चक्रवातों के अब्रोद को का कारे करते हैं बेवन कौन से हैं तो आपका महें गुरोप बन नेश्ट है आपका भारत में सबसे उँची चोटी कौन सी है तो आपकी केटू गाडवे नाश्टिन ये भारत की सबसे उँची चोटी है और वर्ल्ड की दूसरी सबसे उँची चोटी है पहली माउंट एवरेश्ट है जिसकी उचाई आपकी 88-88-58-50 मीटर है और जो आपकी नेपाल में इस्तित है नेपाल में माउंट एवरेश्ट को सागरमाथा कहा जाता है चलिए नेश्ट देखते हैं हवा के तेज वेक्ट से वने रियतीले टीलो को क्या कहते हैं तो मरू टिबबा डियून नेश्ट है आपका नेश्ट कोश्चन है आपका बिस्ट के सभी भागों में 23 सितंबर को दिन और रात की समान लंबाई को क्या कहते हैं तो सरत कालीन बिस्ट नेश्ट है आपका बिस्ट का सबसे बड़ा दीब कौन सा है तो आपका ग्रीन लेंड दीब बिस्ट का सबसे बड़ा दीब है Next question है आपका इटों के निर्माण में कौन सी मिट्टी का प्रियोग किया जाता है तो आपका लाल पीली मिट्टी का प्रियोग किया जाता है इटों के निर्माण में नेश्ट है आपका भारत में किस राजी को धान का कटोरा कहते हैं तो आपको आंदर प्रदेश आंदर प्रदेश राजी को भारत में धान का कटोरा कहा जाता है, क्योंकि यहां पर धान की पैदावार काफी इच्छी होती है, चलिए नेस्ट गोश्चन देखते हैं, भारत के किस राजी को चावल का कटोरा कहा जाता है, तो राइस बाउल तो आपका आंदर प्रदेश को ह चावल का कटोरा कहा जाता है चलिए नेश्ट गोश्चन देखते हैं आपका बिस्व की 25 पैसत भूमी को अच्छादित करने वाला सबसे बड़ा वन कौन सा है तो साइव एरिया का टाइंगा वन नेश्ट गोश्चन है आपका सूरिया चंदगर्ण में प्रत्वी की छाया कितने भाग में विवाजित हो जाती है तो आपकी तीन भाग में विवाजित हो जाती है चलिए नेश्ट गोश्चन देखते हैं नेश्ट गोश्चन है आपका डेमोक्रेसी सब्द किस मांसा से लिया गया है तो आपकी ग्रीक मांसा से लिया गया है नेश्ट है राजपाल दोवारा जारी अद्यादेश विदाहन सवा दोवारा कितने समय में पारित करना होता है तो आपका छे सब्ता के अंदर पारित करना होता है किस राज में सबसे पहले पंचायर राज प्राणाली प्रारम हुई तो आपकी राजस्तान में प्रारम हुई आपका बहुत इंपर्टन कोश्चन है कप एक जांस में आपका पूछा गया है चलिए देखते हैं चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतरगत इस्थापित किया गया तो आपका अनुच्छेद 324 के अंतरगत चुनाव आयोग इस्थापित किया गया नेश्ट कोश्चन है जहां कोई कानून नहीं होता यहां कोई सुतंतता नहीं होती यह गतन किस ने कहा तो आपका जॉन लाक ने कहा यह भी काफी इंपर्टेंट है दोस्तों ध्यान लखिएगा इसको नेश्ट है आपका भारतिय संविदान के किस अनुच्छेद में मुख्य मंतरी की कारियों को परवासित किया गया है तो अनुच्छेद एक सो सड़ सड़ नेश्ट कोस्चन देखते हैं नेश्ट कोस्चन है आपका भारतिय सम्मिदान के किस अध्याय में जंता को गारंटी मूल अधिकार दिये गए हैं तो आपको भाग तीन नेश्ट है आपका UN Charter में कितने सिद्दानत हैं तो आपके साथ सिद्दानत हैं नेस्ट कॉश्च्टन है आपका नď नइच्ट को घोस्च्ट करता है तो एक राज ःसंग नेस्ट कौस्च्टन है आपका भारतिय सम्मिदान में अब सिष्ट्र सकतियां किसको सूपी गई है तो केवल संग संसद को नेलाइस्ट कोस्चन है, एक धन्विदेअग कहां प्रस्तुत किया जा सकता है, तो केवल लोक सबा में धन्विदेअग प्रस्तुत किया जा सकता है, चलिए नेलाइस्ट देखते नेश्ट गोश्चन है आपका नेश्ट गोश्चन कौन सा एक निवारक निरोद अधनियम नहीं है तो बिदेशी मुद्रा अधनियम जिसे फेरा नेश्ट गोश्चन है बर्स 1977 में किसकी अध्यच्छता के अंतरगत पंचायत राज की जाच करने के लिए एक सरकारी समती नेव्ट की गई तो असोप महता नेश्ट गोश्चन है आपका नेश्ट गोश्चन है दोस्तो मैं किवर कहता है बंदू बांधवो से समाज बनता है और अंतता समाज से क्या बनता है तो आपका राज बनता है बारतिय सम्मिदान के किस भाग में सामाजिक एवं आर्थिक लोग तंतर को सुनिश्चित किया गया है तो राज के नीती निदेशक सिद्धान्थ बारतिय सम्मिदान की आठमी अनसूची में कौन सी भासा बिनिदेश्ट नहीं है तो आपकी अंग्रेजी कितने देश UN जन्नन असेंबली के सदस्य है तो 193 देश किस समती या आयोग ने केंद्र और राज से संबंद की जाच की तो सरकारी या आयोग नेश्ट गोस्चन है आपका दोस्तों नेश्ट गोस्चन भारतिय सम्मिदान के किस अनुच्छेद में सरकारी रोजगार में नागरिकों के लिए समान अबसरों का प्रापधान है तो अनुच्छे 16 नेश्ट गोस्चन है राष्ट पती को अपना त्याग पत्र किसे प्रस कुमार सेन नेश्ट है आपका भारत के वहकों से एक मात्र दूसरे उपराष्ट पती हैं जिनोंने एस राधा करसनन के बाद दूसरी अनकरमिक अबदी में पद प्राप्त किया तो आपके एमेच अनसारी चलिए नेश्ट वोस्चन देखते हैं नेश्ट वोस्चन है आपका दोस्तो यदि राष्ट पती त्याग पत्र देना चाहें तो वह अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करेगा तो भारत के उपराष्ट पती को संबोधित करेगा नेश्ट वोस्चन है बन मेंट दोस्तों यह रहां आपका नेश्ट गोश्चन 1956 में राज्यों का पुनरगठन करने से 14 राज्यों छे राजसंग छेत्र बने किस आयोग के लिए भारतिय सम्मिदान में कोई प्रापदान नहीं किया गया योजना आयोग चलिए नेश्ट गोश्चन देखते हैं नेश्ट गोश्चन दोस्तों है आपका यह दि केंद्रिय संसत को राज्य सूची में सामिल विदाई सक्तियों और विश्यों का ग्रेंड करना हो तो इस का प्रस्ताओ किसके द्वारा पारिद किया जाएगा तो आपका राज्यसरवा द्वारा पारिद किया जाएगा नेश्ट गोश्चन है झैब मंडल से प्राप्त और एसे सुरोथ कौन से हैं जिनमें जीवन काल होता है तो आपका जैविक सुरोथ चलिए नेश्ट देखते हैं नेश्ट गोस्टन है दोस्तों आपका जूट उत्पादन में सबसे प्रदेश कौन सा है तो आपका पस्चे मंगाल में जूट सबसे अधिक पैदा होता है कौन से देश पाक स्टेश से जुड़े हुए हैं तो भारत एवं सिरी लंका पाक स्टेश से जुड़े हुए हैं नेष्ट गोष्चण है आपका किसी राधनेतिक दल को पंजी करत दल की इस्तती पाने के लिए कम से कम कितने परस्ष्थ मताने चाहिए तो आपके तीन परसेंट चाहिए थे कर से जूच प्रस्ताव पास करने के लिए कितने सदस्यों का समर्थन चाहिए तो कुल सदस्यों का कम से कम दो बटे तीन सदस्य होने चाहिए सारविजनिक पद का अधिकार है तो नागरिक अधिकार नेश्ट गोश्चन है आपका नियाए पाल का दारा दारा बनाएगे कानून को कहते हैं नेड़ विदी चलिये नहीं स्थ देखते हैं जान आपका क्या है नेश्ट गोष्चन है आपका भारत के नियंत्रक एबं महालेखा परिच्छक का कारिकाल कितने वर्षों का होता है तो आपका 6 वर्षों का होता है सर्वोच नियालेक नयाएदीस की शेवा निवरत्ति की अबदी कितनी होती है तो आपकी 65 वर्ष होती है नेश्ट कोश्चन है डक्टर पी रामा राव समती किस से संबंदित है तो आपकी रच्छा से संबंदित है नेश्ट कोश्चन है आपका नेश्ट कोश्चन दोस्तो भारतिय सम्मिदान के अनुसार क्या संबयदानिक निकाय है तो बित आयोग एक संबयदानिक निकाय है जिस सम्मिदान सवाव द्वारा भारत के सम्मिदान का अधनियम किया गया उसके सज़स्य कौन थे तो बिविन प्रांतों की बिदान सवाव द्वारा निर्वाचित सज़स्य थे भारत में 27 वसासन का जनक किसे का जाता है तो लाड रपन को कहा जाता है इस ताइस वसासन का जनक दोस्तो बेरी इंपार्टेन कोश्चन है आपका ध्यान लगिएगा नेश्ट कोश्चन है इंडियन एकोनोमी से संबन्देत हैं कुछ किसी अर्ध विवस्ता में उतकर सवस्ता का आर्थ है तो इस्तिरवधी प्रारंब होती है बंद अर्ध विवस्ता का क्या आर्थ है तो ऐसा देश जिसमें कोई आयात एवं निर्यात ना हो तो वह आपकी बंद अर्ध विवस्ता कहलाती है कर उतने ही निष्टित हैं जितनी मिरत्तू क्योंकि बेस सरकारी राजस्व के पिरमक सुरोत का गठन करते है मुद्रा इस्पेती को रोकने के लिए कौन सा सरकार दोरा किया जाने वाला एक उपाय नहीं है तो उपभोग में बढ़ोत्तरी चलिए नेश्ट देखते हैं मांग बक्र कब अंतरित नहीं होता तो जब केवल बस्तों की कीमत बढ़ती है नेश्ट गोश्चन है मार्कस वादी भोतिक बाद किसके विचार से आया तो आपका डार्विन के विचार से आया नेश्ट कोश्चन है आपका भारती अर्थ विवस्ता में सितिलकाल है तो जनवरी से जून नेश्ट कोश्चन है अर्पतेच कर है तो आपका उतपाद सुल्क उत्पास सुल्क आपका, अपतेच्च कर है Next Question है आपका ग्रामीड बित्भ पोसंड के लिए कौन सा मुख्यवैंक है, तो आपका नावार्ड Next Question है आपका समाजवाद का प्रत्थम बैग्यानिक विसलेसन किसने किया था, तो आपका काल मार्क्स ने किया था चलिए next देखते हैं next question है आपका किसने स्वायत निवेश को प्रेड़ित निवेश से प्रत्थक किया था तो आपका सुम पीटर ने किया था next question है कीमत विचलेशन के समय तत्तो किसने शुरू किया था तो आपका अलफेड मार्सल ने शुरू किया था नेश्ट गोश्चन है आपका वोगता को अधिक्तम संतुष्टी उस बिंदू पर मिलती है जहां सीमानत उपयोगता मरावर कीमत किसी फरम के ये सुलाव क्या है तो उतपादन लागत में बचा next question है उत्पादन फलन किसके भी संबंध है तो उत्पादन और उत्पादन कारक last question है आपका last question है दोस्तों आपका उत्पादन का कोई भी कारक आर्थिक लगान अधिसेत अजित कर सकता है जब इसकी आपूरती इस प्रकार होगी पूर्ण बेलोज दोस्तो यही थे हैं आपके important question जो आपकी competitive exams की दिश्टी से काफ़ी important है और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को like करें, share करें धन्यवाद